Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 5 September के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks के लिस्ट, जिनके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है हमारा, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो Intraday के Stocks हैं उनकी लिस्ट के ऊपर। तो जो सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है shyam metalics, ठीक है। shyam metalics के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसने क्या किया है, एक चैनल का फॉर्मेशन किया, ब्रेकआउट दे करके यहाँ पे रिटेस्टिंग की, फिर से ये अपसाइड में गया है। अपसाइड के अंदर भी इसने क्या किया है, एक चैनल का फॉर्मेशन किया। यहाँ पे इसने क्या किया था, ये ब्रेकआउट दे रहा था, ये जो स्विंग हाई थे उनका, लेकिन गैप अप हो गया है। उसके बाद में वापस से गैप फिल किया, नीचे से सपोर्ट लेकर के वापस निकल रहा था। यहाँ पे थोड़ा सा रुक चुका था, गैप के पास में जब वापस से गया है, आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे क्यों रुका, क्योंकि यहाँ पे ये गैप बने हुए थे। जब मार्केट इसके नीचे आया तब ये वापस ये जो एरिया है ये रेजिस्टेंस के जैसे काम करने लग गया, तो इसके पास में इस रेजिस्टेंस फेस किया और आज फिर से निकल चुका है। तो अब ये वापस ऊपर में 830 के ऊपर निकले कल, तो आप एंट्री कीजिएगा। टारगेट बनेंगे 838 का पहला टारगेट एंड 845 का सेकंड टारगेट। स्टॉप लॉस आपको 820 के ऊपर लगा के रखना है। तो सॉरी 820 नहीं है, 824 है ये, ठीक है। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक है हमारा वो है पेटीएम। पेटीएम के अंदर भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक गैप डाउन काफी ओपनिंग हो रखी थी, उसके बाद में इसने बेस फॉर्मेशन किया है, ये वापस अपसाइड में अप ट्रेंड के अंदर चलना शुरू किया है। यहाँ पे एक बुलिश चैनल क्रिएट हो रखा है और यहाँ पे आप देखिएगा कि ये यहाँ पे ब्रेकआउट किया था, लेकिन थोड़ा सा मार्केट की वजह से नीचे ये पुल बैक कर चुका था। अब वापस से निकलने की तैयारी कर रहा है, तो ये निकल सकता है ऊपर के अंदर। तो अगर ये निकलता है 618 को निकालता है तो आप एंट्री कीजिएगा। 624 पहला टारगेट, 630 सेकंड टारगेट एंड जो स्टॉप लॉस है आपको लगा के रखना है 612 का। तो ये हमारा यहाँ पे सेकंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो थर्ड नंबर का स्टॉक है वो हमारा है वोकहार्ट फार्मा। wockhardt फार्मा के अंदर आप देखिएगा कि यहाँ पे एक अच्छी खासी तेजी थी, उसके बाद में इसने एक करेक्शन की, वापस से अपसाइड में जा रहा था। यहाँ पे आप देखिएगा कि ऊपर से रिजेक्शन मिला, फिर से अपसाइड में गया, फिर से रिजेक्शन मिला। तो यहाँ पे आज मार्केट के अंदर गिरावट हुई थी, लेकिन ये पूरा रिकवर करके क्लोज करके गया है। तो कल ये अगर निकलता है ऊपर में 1072 के, तो आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हो। 1082 यहाँ पे पहला टारगेट बनेगा, 1092 सेकंड टारगेट बनेगा एंड स्टॉप लॉस 1065 का आपको लगा के रखना है। तो ये हमने यहाँ पे थर्ड स्टॉक डिस्कस कर लिया है। फोर्थ नंबर का जो स्टॉक है वो हमारा है Max health care. Max health care के अंदर यहाँ पे आप देखिएगा कि ये अपसाइड में यहाँ पे गया था, उसने एक चैनल का फॉर्मेशन किया है और बार-बार इसी लाइन के पास में सपोर्ट लिया है। यहाँ पे एक छोटा सा इसने रेजिस्टेंस फेस किया है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस क्यों फेस कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे पहले सपोर्ट लिया हुआ है ऊपर से जब जब मार्केट आया है, तो अब जब नीचे से मार्केट जाएगा तो यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, रेजिस्टेंस यहाँ पे ले चुका था। अब वापस मार्केट की वजह से नीचे आया, लेकिन ये ऊपर में रिकवर करके गया है, तो इसका ब्रेकआउट दे सकता है अपसाइड में। तो यहाँ पे 885 का यहाँ पे क्या होगा, हमारा एंट्री लेवल होगा। 892 पहला target, 899 second target and stop loss आपको 878 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है पीएफसी। पीएफसी के अंदर आप देखोगे कि पावर कंपनी है, यहाँ पे मैंने इसको कल भी जो है आपको दिया था और यहाँ पे ये थोड़ा सा ऊपर नहीं निकल पाया क्योंकि मार्केट के अंदर गैप डाउन हो चुका था 170 पॉइंट का निफ्टी के अंदर, तो ये यहाँ पे गिरा नहीं है, हालांकि छोटा सा कैंडल बन चुका है, तो इसके अंदर तेजी है, फिर से आपको देखने को मिल सकती है। तो 556 के ऊपर ये निकले तो आप एंट्री कीजिएगा। 561 पहला target, 566 second target and 552 यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस बनेगा। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बेस्ट 5 Intraday Trading है उसके Stocks दिए हैं, जिनके अंदर मैंने आपको एंट्री, टारगेट और स्टॉप लॉस क्या लगा के रखना है सभी चीजें बताई हैं। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very.